सुरसत्ति मां की कथा सुनाओं सुनना भगतो ध्याने लगाए स्वेच बस्त्र मां के तन सोहे स्वेच कमल पर आसन लाए बीणा पूस तक धारणी माता रूप चतुर भुज रहा दिखाए गले स्वेच मतियन की माला स्वेच रंग मां के मनभाए मस्तक पे है मुकुट सोने का जिसकी जमक से सुर्य लाजाए हनस सवारी पे महा चलती स्वेच पूस मां के मनभाए बिद्य की अदिश्ठात्री माता जिसको जगपुचसी सिनवाए सर्व पर्थम स्रिष्टी में ब्रम्हा जी और जन तू दिये बनाए जी और जन तू बन गय लेकिन जी और जन तू बन गय लेकिन ध्वनी प्रकती में नहीं सुना आई इसलिए सब सूना लगता ब्रम्हा की चिन्ता बड़ा आए शिव संकर के पासन ब्रम्हा अपनी समस्या रहे बताए शिव जी ब्रम्हा जी से बोले बात को सुनिये ध्याने लगाए सुन्दर लारी प्रकट कीजिये सिव संभू बोले मुसकाए शिव संभू की बाते सुनके ब्रह्मा कमंडल हाथ उठाए जल छिरके हैं कमंडल में से जल की पूंद धरा पे आए प्रकट हुई है सुरसति माता बहुत ही सुन्दर रूप दिखाए हाथ में पीना लेकर माता मंद मंद है रही मुसका है जैसे ही पीना को बजाई जैसे ही बेरा को बजाई साकी ध्वनी गई है सुनाई साथो सुर के पहले सुर को सार्दमा ने दिया बजाई तीनों लोक में ध्वनी आ गई मधुर मधुर संगीत सुनाई ब्रह्मा सुन्दर कन्या देखे उनको ना विश्वास हो पाए कलपना से भी सुन्दर कन्या जो देखे देखत रह जाए ब्रह्मा जी कन्या से पूछे कौन हो तुम दो नामों बताए स्वरस्थी ब्रह्मा जी से बोली सार्द मेरा नाम कहाए ज्यान वित्या संगीत की देवी मुझको पूजे सब सिरनाय प्रह्मा को पर चैबत लाई जग संगीत में दिया बनाए जब जब धरा पे संकटाया जब जब धरा पे संकटाया तब दब सार्द माने बचाए मदू और कैट अब दो राक्षस्ते महाबली आसुर कहला आए जिनको देखके ब्रह्मा डर गए विश्णू जी के पास में आए सिरीहरी से बोले ब्रह्मा किसी तरह दो जान बचाए मदू और कैट अब दोनु असुर ही सिरीहरी मुझको रहे डराए ब्रह्मा जी की बात को सुनके सिरीहरी विश्णू क्रोध में आये सामने दोनों असुर खड़े थे भीशन गरजिन रहे लगाए धरती दोली अंबर डोले देव लोक भी गया थराए दोनों असुर विश्णू से बोले मदू कैट अब है नाम कहा दिनों लोकों में कोई ना ऐसा तीनों लोक में कोई ना ऐसा हम दोनों से जोट कराएं यूद करो तुम हम दोनों से मार तुझे राजा बन जाएं तीनों लोक में करेंगे सासन हमकों कोई रोक न पाए मदू कैट अब की बात को सुनके सिरिहर विश्णू क्रोध में आए मदू कैट अब दोनों से बोले तुम मेरे सन मुखटिक ना पाए, सपना धूरा रह जाएगा दोगे अपनी जान दवाए, भाग जाओ अभी दोनों यहाँ से भागे लो तुम जान बचाए, मदुकाई तब सुने क्रोध में आए सिरिहरी विश्नू से टकराए, बहुत भेयंकर युद्ध हुआ है पाँच हजार वर्स युद्ध हुआ तो पाँच हजार वर्स युद्ध हुआ तो देख देवता गए घबराए सरण में शार दमा के आए हैं सरस्वती से अरज लगाए है मा हमारी रक्षा कीजिए मदुकर्टब से जाने बचाए पहुत भेयंकर युद्ध हो रहा माता बताओ कोई उपाए सिरिहल का भी चक्र सुदर्शन्थ मदुकर्टब को मार न पाए सरस्वती ने बात सुनी है बोली देवता से मुसकाए मदुकर्टब से मुक्ती दुंगी आप लोग निजभव न को जाए इतना कह करमा सरस्थी मदुकर्टब में गई समाए मदुकर्टब की मती को फेरी मदुकर्टब आठास लगाए विश्नु जी के पास में आए विश्नु जी के पास में आए विश्नु से बोले मुसकाए सबको बर देते फिरते हो जूती ही सकती साली कहाए नहीं पराजित होंगे तुमसे चाहे कर लो कोई उपाए इतने दिनों तक लडा तु हमसे नहीं परिणाम निकलने पाए हम दोनों है सकती साली हमको कोई जीते न पाए वर मागो विश्नु तुम हमसे जो भी तेरे मन में आए सुन बाते मदू और कैटव की सिरी हरी विश्नु रहे मुसकाए हुई सहाए सारे ते मुझे पे मदू कैटव की मती मराए ऐसा सोच के विश्नु बोले मदू कैटव के सामेने जाए तुम दोनों अपनी मिर्टु बताओ तुम दोनों अपनी मिर्टु बताओ कैसे तुम्हारे मिर्टु हो पाए यही वर्दाने मैं मांग रहा हूँ यथा सिग्र तुम दो बतलाए हम दोनों असरों को विश्नु अपनी जंगों पर दो लेटवाए चक्र सुदर्सन से सिर काटो तब ही हम दोनों मर पाए तेरे ही हाँ तों मुक्ती होगी इसलिए लड़ने हमाए मदु कैटब को सिरी हरी ने जांग पर है दिया लेटाए दोनों जंगे पर लेटा कर गले पे चक्र दिये है चलाए चक्र सुदर्सन गले को काटा दोनों ही गए मुक्ती पाए देख शार्दा को विश्णू जी बोले सार्दा से मुसका आया आपने दोनों का अंति कराया आपने दोनों का अंति कराया आपकी महिमन वर्णी जा इन दोनों की बुध्धी फेरके मेरे हातों दिया मरवाए सरसति मापे सारे देवता रहे अंबर से भूल बंसाए कुम करन था महबलिस साली रावन का जो भाई कहाए बहुत बड़ा पेट था उसका कितना भी खाए भर ना पाए जिवजन तू को लगा है खाने तीनों लोक गए थर रावन पुम करन से बोला जब तब भी कुछ कर लो भाई रावन की वो बात मान के तब का आसन दिया लगा है भूक लगी उसे बड़ी जोर से सुथा पेट की रही सता है रावन से बोला है जाकर रावन से बोला है जाकर मुझस से तपना होने पाए भोजन कहां पे करने जाओं मुझको जरा तुम दो बतला है उत्तर दिसा की तरब तुम जाओ जो भी मिले उसे जाना खाए उत्तर दिसा की सभी प्रणई को दस दिन में ही गाया वो खाए पुन्हे रावन के पास में पहुचा रावन उसको रह समझाए सुनो है कुमकरण मेरे भ्राता सभी को भोजन लोगे बनाए श्रिष्टी हो जाएगी खाली जी प्राणी बचने ना पाए प्रम्हाजी को प्रकट करो तुम तब कास लगा दो भाए उनसे इंद्रासन को मांगो तीनो लोग तेरे हाथ में आए पकड़ के खाओ देवताओं को पकड़ के खाओ देवताओं को तुमको कोई रोक न पाए जिधर बिच्चा हो उदर ही बोजन परसानी ना होने पाए रावन की बातों को सुनकर कुमकरन है गया हरसाए तब कास लगा दिया है ब्रम्ह देव का ध्याने लगाए रावन प्रम्ह जी से बोले यथा सिग्र प्रसन हो जाए कुमकरन को वर्दे प्रभू नहीं तो भी शन अनर्थ हो जाए पकड़ के देवताओं को खाएगा उसको कोई रोक न पाए तराही मची है तीनों लोक में कुमकरन से कौन बचाए इंद्रासन यति माम दिलिया तो देवताओं को पकड़ के खाएगा देवताओं ने डर के मारे देवताओं ने डर के मारे शार दमा का ध्यान लगाए माता सुरसति प्रकट हुई है बोली देवताओं से जाए डरने की कोई बात नहीं है आप लोग निश्चित हो जाए अंतर ध्यान हुई सुरसति माता कुमकरण के पासे में आए मन में उसके जाके समाई जिवापे आसन को लगाए ब्रम्हा जी तब ब्रकट हुए है कुमकरण से बोले जाए वर मांगो बेटा तुम हमसे जो भी तेरे मन में आए खुस हो कर तब कुमकरण ने ब्रम्हा से बोले हर्षा निंद्रासन प्रभु मुझे दीजिये कुमकरण बोले हर्षा शुरसति माने पुद्धी पल्टी सुरसति माने मती को पल्टा सारे देव गए हर्षा ये ब्रम्हा जी ये मस तू बोले बर्दे के रहे मुसका निंद्रा देवी सवर हुई तो कुमकरण कुछ समझ न पाए सो गया निंद में कुमकरण तो रावण ब्रम्हा के पास में आए ब्रम्हा जी से रावण बोला प्रभु जी की जिये कोई उपाए जीवन भर ये सोया रहेगा कभी भी ये ना जगने पाए जीवन का सुक कैसे भोगे मितक समान फिर ये हो जाए रावण की सुनकर के बाते ब्रम्हा रावण को समझाए छे मापे जागेगा एक दिन एक दिन बाद फिर सो जाए बीच में यदि कोई जगा दिया तो बीच में यदि कोई जगा दिया तो इसकी मित्यू निचित्या रावण को समझाए ब्रम्हा गए हैं ब्रम्हें लोक में आए रावण लेकर राज महल में कुम करण को दिया सुलाए राम सियासन आए ययोध्या असुर रहे उत्पात मचाए सरसे महाबल साली रावण जिसकी विर्तन वरने जाए भूत भविस वर्तमान जानता जोपी मह ग्यानी कहलाए बड़ा भिशन उत्पात मचाए देव तत्राही माम चलाए सरसुती के सरण में आए बोले करो मा कोई उपाए बड़ा ही सकती साली रावण इससे अब हमें कौन बचाए मेगनात ने इंद्र को जीता मेगनात ने इंद्र को जीता स्वर्ग पिली आधिकार जमाए सबको बंदी बनाया रावण हे माता करो कोई उपाए द्यवताओं की बाते सुनकर सरसती बोली है हरसाए आप लोग निजभवन को जाएं सोस्ती हूँ मैं कोई उपाए मा मंत्रा के पास में आई उसकी मती को दी भरमाए मंत्रा दासी थी के कई की के कई से बोली है जाए भरत को राजी अभी सेख कराओ रामिन राजा बनने पाए तेरा फुत्र जो राजा होगा रामी फुत्र बधु बन जाए ओध्या पे राज करेगी राज माता के कई कहा है मती फेर दी सरसती ने मती फेर दी सरसती ने के कई को पभवन में आए दस रत को पभवन में देखे मन में चिंता गई समा आरानी के कई से बोले है के कई सुन लो ध्याने लगाए राज विशेक है श्री राम का तुम क्यो रही हो सोग मनाए अपने दुख का कारण बोलो सिरी दस रत जी रह समझाए के कई बोली बचन दीजिये जो मैं मांगू सो मिले जाए के कई से दस रत जी बोले प्राने जाए पर बचने जाए जो भी मांगोगी मैं दुँगा इसमें भी कोई संखा ना आए दस रत जी की सुन कर बाते के कई मन ही मन मुसका आए दस रत जी से के कई बोली दस रत जी से के कई बोली बात को सुनिये ध्यान लगाए भरत को राजदी सेख मैं बांगू सिरी राम बनवास को जाए ये गोबर मैं मांगू स्वामी के कई बोली है हर साए दस रत ने वरदा ने दे दिया के कई सुन के रहि मुसका आए सरसती मा के ही कारण सिरी राम बनवास को जाए बनवासी होकर प्रभूने असरों का दिया नाम मिठाए के कई वर्यदी नहीं मांगती सीता हरन फिर हो नहीं पाए रामन भी मारा नहीं जाता धर्म का जंडा देता जुकाए सरसती मा के ही कारण धर्म की धजा रही फहराए सरसती का जोद्याने लगाए सरसती का जो ध्याने लगाए वो जग में विद्वान कहाए सरसती मा से बरपा कर मूरक वी ज्यानी बन जाए काली दास जी महमुर्क थे सरसती मा के सरण में आए माता जी से विद्या मांगे सरसती मा हुई सहाए मूरक से विद्वान बने है जग जिनको पुझसी सिनवा इस रिष्टी की पहली नारी माता सरसती कहलाए महासरसती प्रकट हुई तो देख के ब्रह्मा गये लुभायती सुन्दर महासरसती थी जिसे देख सुन्दर तल जाए ब्रह्मा जी पीछे दोड़े है माता सरसती समझ न पाए ब्रह्मा जी को दोड़त देखी ब्रह्म्हाजी को दोड़ते देखी उनकी तरफ ही रहे थे आए अपने तरफ जो आते देखी माता सरस्वती घबर आए दोड़ के वो कैलास पे आई बोल रही अम्नम सिवाए उनके पीछे पड़े थे ब्रह्म्हाज वो भी दोड़ के कैलास पे आई संकर जी के पास सरस्वती सरण में वो ली सीस जुकाए दोड़ रहे मेरे पीछे पीछे फे प्रभु इनसे आप बचाए सिव संभुने बात सुनी तो गए हैं वीशन क्रोध में आई काल भरो को परकट किये हैं काल भरो वो ले सीस लवाए है सिव जी आदेश दीजिए किस कारण से मुझे बुलाए सिव संभु आदेश दिये हैं सिव संभु आदेश दिये हैं ब्रह्मा का सिर्दों का तिगरा इसने वीशन अपराध किया है सरसती को रहा सता एक अबला के पीछे दोडे चूक छमाना होने पाए काल भरो ने बात सुनी है लिया है दिर्शुल हाद उठाए पाच्वा मुख ब्रह्मा का काटे मुख गिरा फुषकर में जाए ब्रह्मा डर से थर थर कापे सिव संभु से अरज लगाए मापि किजिए मुझे महादेव मेरी मतिगाई भरमाए सिव जी क्रोध को सांत किये है बोले ब्रह्मा जी से जाए पुषकर में तिरी पूजा होगी जग पूजे तुझको सिरनाए जो भी तेरी पूजा करेगा जो भी तेरी पूजा करेगा मनवांशित पर वो पाजाए पसंद पंच मी सरो सती का पावन जनम दिन कहलाए मा के जनम उस सब की खुशी को आज भी सारे लोग मनाए ज्यानिकी देवी सरस्वतीमा ज्यानिकी गंगा रही बहाए इस गंगा में जो गोते लगाए उसका जीवन सफर हो जाए ज्यानिक सर्शतीमा से पाकर उनके भक्त विदुमा ने कहाए संजयति वारी लिखे कता को इस मीता सिंगा कर सुना आएं कैला सजी ने रिकोर्ड किया है